अगर आप भी कुछ सुबह की भागम भाग में कुछ नया और झटपट से बनने वाला नाश्ता सोच रहे हैं तो फटाफट से बना लेना इस रेसिपी को। बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है और काफ़ी ज़्यादा ये हेल्दी भी है। तो इसको बनाने के लिए हम लेंगे आधा कप चावल का आटा। अगर चावल का आटा ना हो तो चावल को मिक्सी जार में पीस लेना, वो भी बन जाएगा चावल का आटा। इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच ज़ीरा डालेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दीजिएगा और इसमें डाल देंगे सब्जियाँ। तो जितनी भी सब्जियाँ हो वो सारी ऐड कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया बनकर नाश्ता तैयार होगा। तो आधा हमने प्याज डाल दिया है कट करके बारीक, आधे शिमला मिर्च डाला है और, और साथ में डाल दिया है गाजर। तो जो भी सब्जियां आपकी फ्रिज में पड़ी हों वो सारी ऐड कर सकते हैं। जितना आप इसे हेल्दी बनाना चाहें उतना आप सारी सब्जियां डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बस अब हमें इसमें कुछ भी नहीं ऐड करना है। थोड़ा अच्छे से मिक्स कर लेना ताकि सारी सब्जियां और सारे मसाले आपस में बढ़िया से मिल जाएं। कम सामान कम मेहनत में फटाफट से ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है, जो कि बड़े से लेकर बच्चों तक सभी को बहुत पसंद आती है। अब इसमें डाल देंगे हम पानी। पानी थोड़ा थोड़ा डालिएगा ताकि इसकी जो थिकनेस है वो पता चल जाए। चावल का आटा है तो पानी काफ़ी ज़्यादा सूखता है। अगर आधा कप चावल का आटा लिया है तो इसमें एक से डेढ़ कप पानी जाएगा। तो अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसको अच्छे से मिक्स कर देना है और इस तरीके की थिकनेस होनी चाहिए, ना ही बहुत पतला और ना ही बहुत गाढ़ा। अब ना इसमें डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग पाउडर ताकि ये नाश्ता ना एकदम फूला फूला बने। तो आधा चम्मच के करीब डाल देंगे बेकिंग पाउडर और बस इसे मिक्स कर देंगे। इसमें इनो वगैरह बिल्कुल भी ना डालिएगा। अगर बेकिंग पाउडर नहीं है तो बिना बेकिंग पाउडर के भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये अच्छे से बैटर बनकर तैयार है। हमें इसे रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। कढ़ाई में कर लिया है थोड़ा सा तेल गरम और इसे इस तरीके से चम्मच से डाल देंगे। तो एक बार में कम से कम तीन पीस आराम से बन जाएंगे। छोटे बड़े जिस तरीके से पसंद हो उस तरीके से आप इसमें बैटर डालिएगा और बस इसे छोड़ दीजिएगा, ये अपने आप से ही शेप ले लेगा। ऊपर से चाहे तो थोड़ा सा तेल डाल सकते हैं ताकि ऊपर से भी बढ़िया से सिक जाए। और ये ना जब अपने आप से कढ़ाई छोड़ दे और एक तरफ से अच्छे से सिक जाए तो इसको उलट पलट करके दोनों तरफ से सेकिएगा। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और बनाने में भी ये झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। कोई भी तैयारी आपको पहले से करने की ज़रूरत नहीं। उलट पलट करते हुए हमने अच्छे से इसे सेक लिया है और ये चावल का आटे का है तो ये बहुत ही करारा क्रिस्पी सा बनकर तैयार होता है और ये अच्छे से फ्राई हो गया है। तो तीनों पीस इकट्ठा ही निकाल लेंगे और इस तरह कढ़ाई में लगा देंगे ताकि जो भी ऑयल हो एक्स्ट्रा वो निकल जाए। और बस इसी तरीके से पूरा नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। इसे आप बच्चों के टिफ़िन में, ब्रेकफास्ट में या फिर इवनिंग के टाइम छोटी मोटी भूख लगी हो तभी आप इसे बना के खा सकते हैं।
बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही सिंपल है, बनाने का तरीका भी बहुत ही आसान है। और ये देखिए कितना बढ़िया सा nasta बनकर तैयार हुआ है। अगर आपको भी वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस टेस्टी सी recipe को ज़रूर ट्राई करें।